Hello guys, welcome to my channel R cars. और इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपनी नई Brezza base model L में, जो मैंने Arm rest और fog light install कराए हैं, उसका इंस्टॉलेशन की ये वीडियो मैंने बनाई है। हालाँकि ये वीडियो में तो ये बंदा, ये Maruti के showroom का ही बंदा है। मैंने ये Maruti जिस showroom से मैंने गाड़ी ली थी वहीं से ही मैंने अपनी गाड़ी में सारी एक्सेसरीज़ लगवाई हैं। बाकी वीडियो क्रोम हैंडल की और बाकी एक वॉक अराउंड अपनी गाड़ी का, ये भी सब आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इस वीडियो में ये जो Arm rest ये इंस्टॉल कर रहा है, ये मुझे पैंतीस सौ रुपये के करीब मुझे Maruti के showroom से मिला है। Arm rest में ये स्लाइडिंग Arm rest है, Maruti की जेन्युइन एक्सेसरी है और इसमें स्टोरेज स्पेस भी काफ़ी सफिशेंट है। और ये fog light ये भी मैंने छः हज़ार रुपये की ये मुझे पड़ी है Maruti की जेन्युइन एक्सेसरीज़ में। और ये जो Brezza का टॉप मॉडल ज़ेड एक्स आई आता है, उसमें जो कंपनी फिटेड fog light आती है वो आप अलग से भी लगवा सकते हैं फ्रॉम Maruti showroom. और ये fog light ये हेलोजन ना होके ये LED fog light है, LED reflector fog light, ये प्रोजेक्टर नहीं है। हालाँकि अगर आप आफ्टर मार्केट इंस्टॉल कराते हैं तो वहाँ पर आपको LED projector light भी मिल सकती है। इससे काफ़ी कम कीमत पे, अराउंड वो साढ़े तीन चार हज़ार बेस्ड ऑन your negotiation, वो आपको छः हज़ार से तो सस्ती पड़ ही जाएगी। लेकिन मेरा आफ्टर मार्केट ना लगवाने का और Maruti के showroom से ही लगवाने का रीज़न ये था कि आफ्टर मार्केट कहते तो हैं कि वो कपलर टू कपलर फिटिंग करते हैं, लेकिन अगर इन केस उन्होंने कोई वायर आपकी कटिंग कर दी तो आप वहाँ पर उनसे क्या बहस करोगे। जो आ, काम ख़राब उन्होंने अपनी गाड़ी में करना है वो तो आप कर ही चुके हैं। अब वायर कटिंग में क्या दिक्कत होती है कि उससे आपकी वारंटी लैप्स हो जाती है। यही सबसे बड़ा डर होता है कस्टमर को कि भाई आप नई गाड़ी लो और उस पर अगर आप किसी ऐसी नौसिखिए से बाहर काम करा लो और मान लो उसने कोई वायर कट कर दिया, और ये चीज़ अगर आप जब गाड़ी की सर्विस कराने जाओ या जब कभी आपकी गाड़ी में वायरिंग से संबंधित कोई ऐसी परेशानी खड़ी हो जाए कि आपको इंश्योरेंस लेना पड़े और क्लेम के टाइम में ये पता चले कि गाड़ी की वायरिंग पे जो कटिंग है वो आपने बाहर से करवा रखी है, तो हो सकता है आपकी गाड़ी की वारंटी वहीं पे लैप्स हो जाए और इंश्योरेंस भी क्लेम ना हो। इसलिए बेटर है कि आप एटलीस्ट जो इलेक्ट्रिकल वायरिंग का काम, जो कुछ भी आप अपनी गाड़ी में लाइट फिटिंग कराएं या इलेक्ट्रिकल संबंधित जो कुछ भी काम आपको कराना है वो आप showroom से ही कराएं और उसका बिल अपने पास रखें, ताकि कल को अगर कोई दिक्कत आए तो आप वो बिल दिखा सकते हैं कि जी मैंने तो आपके showroom से ही ये इलेक्ट्रिक फिटिंग कराई है, ताकि ना तो आपकी वारंटी लैप्स हो और ना ही आपके इंश्योरेंस में इन केस अगर कुछ वायरिंग से संबंधित कुछ स्पार्किंग कुछ ऐसी होती है जिससे आपकी गाड़ी का नुकसान पहुंचता है तो तब जो कंपनी है आपका इंश्योरेंस क्लेम को मना नहीं कर सकती, क्योंकि आपने कंपनी से ही ये एक्सेसरीज़ लगवाई है। देखिए यहाँ पर ये बैटरी में ही ये fog light की फिटिंग कर रहा है। एक लंबी वायर भी ये गाड़ी के बोनट में ही इसने बाद में एडजस्ट की थी। इसका एक स्विच भी जो कि बाद में की वीडियो में आप देखेंगे वो इसने लगाया है स्टेयरिंग के पास में, जहाँ पर इलेक्ट्रिकली एडजस्टेड ORVM का स्विच है, उसी के पास में fog light का स्विच भी ये लगा के अभी देगा। fog light से गाड़ी की लुक काफ़ी इम्प्रूव हो गई है। गाड़ी में जो इनबिल्ट लाइट आती है, मैं बेस मॉडल की बात कर रहा हूँ, उसमें आपको लो बीम प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है हेलोजन, और हाई बीम आपको रिफ्लेक्टर हेडलैम्प मिलता है, वो भी हेलोजन। लेकिन जो गाड़ी की पार्किंग लाइट है, जो एक आधा DRL आपको बेस मॉडल में नज़र आएगा, मैं आगे भी आपको दिखाऊंगा, वो DRL नहीं है, वो पार्किंग लाइट है। हालांकि वो LED में दिया हुआ है, तो जब वो जलता है तो वो एज अ DRL लगता है, लेकिन एक्चुअल में वो DRL नहीं है, वो पार्किंग लाइट है बेस मॉडल में। VXI model से आपको DRL मिलना शुरू हो जाता है, और वो भी उसका डुअल काम है, यानी कि वो एज अ DRL भी काम करता है और वो एज अ टर्न इंडिकेटर भी काम करता है। बेस मॉडल की एक और ख़ास बात क्या है कि यहाँ fog light के बराबर में आपको क्यूब शेप में टर्न इंडिकेटर मिलते हैं, जैसे कि किया सेल्टॉस में आते हैं। VXI में चूँकि DRL में ही वो उसके दो काम होते हैं, DRL और टर्न इंडिकेटर, तो इसलिए VXI model या और उसके ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर fog light के पास में नहीं मिलते हैं। तो थोड़ा सा गाड़ी का look VXI and above change हो जाता है। देखिए यहाँ पर ये गाड़ी का ये हटा के यहाँ पर ये स्विच ये इंस्टॉल कर रहा है। तो बेस मॉडल लेने के रीज़न मैंने आप अपनी दूसरी वीडियोस में बता रखे हैं कि कैसे ये गाड़ी का बेस मॉडल मुझे अराउंड छः लाख रुपए का पड़ा। मैंने अपनी पुरानी गाड़ी वैगन are VXI दो हज़ार तेरह मॉडल Maruti के एक्सचेंज बोनस के बाद में मुझे अराउंड दो लाख रुपए मेरी इस नई गाड़ी पे कम हो गए। मेरी पुरानी गाड़ी दो लाख रुपए की गई और ये गाड़ी में जो डिस्काउंट चल रहे थे दिसंबर 2020 में, वो सब लगने के बाद में ये गाड़ी, नई गाड़ी मुझे छः लाख पाँच हज़ार रुपये की मुझे ये गाड़ी पड़ी। इसके ऊपर मैंने अभी तक इसमें मैं पच्चीस हज़ार रुपये की एक्सेसरीज़ इसमें मैं लगवा चुका हूँ और अब जो मेरी गाड़ी में लगना बाकी है वो केवल अब मैटिंग लगनी बाकी है और सीट कवर लगने बाकी हैं। बाकी सब चीज़ एक्सेसरी के तौर पर मैं अपनी गाड़ी में लगवा चुका हूँ और जो एक बेस मॉडल है उसको एक top model at least on exterior side वो मैं अपनी गाड़ी का एक लुक उसका निखर के आ चुका है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें स्टील व्हील आते हैं बेस मॉडल में, VXI में भी आपको स्टील व्हील मिलेंगे, अलॉय व्हील आपको टॉप मॉडल में मिलते हैं। ये आप देख पा रहे हैं गाड़ी की लाइट इंस्टॉल होने के बाद ये मैंने जलाई है, ये LED वाइट लाइट पूरी और ये रिफ्लेक्टर लाइट है। दिन में तो हालांकि इतना पता नहीं चल रहा, लेकिन आगे वीडियो में मैंने इसको रात में भी जला के यहाँ पर दिखा रखा है।
और ये गाड़ी का जो fog light का ये खांचा है उसको ये थोड़ा काट के ताकि इसमें फिट कर सकें। काम अच्छा हुआ है यहाँ Maruti के showroom में, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आफ्टर मार्केट भी आप कराते हैं तो आजकल तो लोग इतने प्रोफेशनल है कि वहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन मैं तब भी आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इलेक्ट्रिकल संबंधित जो भी काम है वो बेटर होगा आप showroom से ही कराएं, एटलीस्ट जब तक गाड़ी वारंटी में है। दोस्तों यहाँ इंस्टॉल होने के बाद जो गाड़ी का लुक आप देख पा रहे हैं, fog light और जो मैं टर्न इंडिकेटर क्यूब शेप बता रहा था वो भी। और अब मैं रात में आपको कैसी गाड़ी लगती है वो देखिए। रात में ये सामने की दीवार पे गाड़ी की लाइट एकदम लाइन में आती है, ये गाड़ी की fog light और ऊपर जो हाफ।